Sansani of India.
Southern range crime branch की टीम ने एक ऐसे गैंग का भंडाफोड़ किया है जिसके सदस्य दिन के समय इलाके में रेकी करके बंद घरों को अपना टारगेट चुनते थे, फिर देर रात चोरी की मोटरसाइकिल से अपने टारगेट पर पहुंचते और उसमें सेंध लगाकर वारदात को अंजाम देकर फरार हो जाते थे। पुलिस को चकमा देने के लिए वारदात के बाद चोरी की मोटरसाइकिल को क्राइम सीन के पास ही छोड़ देते थे। ये बदमाश इतने शातिर थे कि चोरी की एक मोटरसाइकिल से एक ही वारदात को अंजाम देते थे। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान जैतपुर एक्सटेंशन पार्ट दो, दिल्ली निवासी पच्चीस वर्षीय सलाउद्दीन उर्फ राजा व जे जे कॉलोनी, खानपुर, दिल्ली निवासी पैंतीस वर्षीय रिंकू उर्फ हिमांशु के रूप में हुई है। आरोपी सलाउद्दीन उर्फ राजा थाना जैतपुर का एक हिस्ट्री शीटर भी है। पुलिस ने इनके पास से चोरी की पांच मोटरसाइकिल, एक राइफल और एक मोबाइल फोन बरामद किया है। थाना जैतपुर, पुल प्रहलादपुर, संगम विहार, ओखला व जामिया नगर इलाकों में बंद घरों में सेंधमारी करने वाले एक गैंग ने आतंक मचा रखा था। स्थानीय थाना पुलिस की टीमों ने वारदात के बाद अपने अपने इलाकों में बदमाशों को खोजने के लिए बहुत हाथ पैर मारे, लेकिन बदमाश इतने शातिर थे कि अपने पीछे कोई सुराग नहीं छोड़ते थे। सेंधमारी की बढ़ती वारदातों से जनता में भय का माहौल बन गया था। मामले की गंभीरता को देखते हुए Ravindra Singh Yadav, special commissioner of police crime ने सेंधमारी की वारदातों को अंजाम देने वाले गैंग को जल्द से जल्द दबोचने की जिम्मेवारी Southern Range crime branch की टीम को सौंपी। टास्क मिलते ही अंकित कुमार सिंह डी सी पी और S D Mishra joint C P ने Naresh Solanki, A C P Southern Range crime branch की सुपरविजन व तेज तर्रार inspector Vijay Pal Dahiya के नेतृत्व में S I Rajesh, S I Viju Mon, head constable Arvind, constable Vipin व अभय पाठक की एक क्रैक टीम का गठन किया। तेज तर्रार inspector Vijay Pal Dahiya ने सबसे पहले थाना जैतपुर, पुल प्रहलादपुर, संगम विहार, ओखला व जामिया नगर इलाकों में सेंधमारी के अनसुलझे मामलों की फाइलों को बारीकी से स्टडी किया। जांच में एक बात निकलकर सामने आई कि सेंधमारी की सभी वारदातों में चोरी की मोटरसाइकिल का इस्तेमाल किया गया था। बदमाश वारदात के बाद चोरी की मोटरसाइकिल को क्राइम सीन के पास ही छोड़ देते थे। inspector Vijay Pal Dahiya की टीम ने अभी तक के सेंधमारी के सभी अनसुलझे मामलों को सुलझाने के लिए क्राइम सीनों पर जाकर नए सिरे से सबूत जुटाने शुरू कर दिए। सेंधमारी की सभी वारदातें रात के अंधेरे में दी गई थी। क्राइम सीनों पर अंधेरा होने की वजह से सी सी टी वी कैमरों में भी क्रिमिनलों के चेहरे साफ नहीं आए थे। अभी तक की जांच और क्राइम की मोडस ऑपरेंडाई से inspector Vijay Pal Dahiya को समझते देर नहीं लगी कि सभी सेंधमारी की वारदातों को अंजाम एक ही गैंग ने दिया है। क्रिमिनलों की पहचान के लिए टीम ने मुखबिरों का जाल बिछा दिया, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला। जब आरोपियों के बारे में कहीं से भी कोई सुराग नहीं मिला तो Naresh Solanki, A C P Southern Range crime branch ने टीम को क्रिमिनलों की मोडस ऑपरेंडाई से ही क्रिमिनलों को दबोचने की सलाह दी।
A C P Naresh Solanki ने टीम को सलाह दी कि बदमाश चोरी की मोटरसाइकिल से सेंधमारी की वारदात को अंजाम देते थे और वारदात के बाद चोरी की मोटरसाइकिल को क्राइम सीन के पास ही छोड़ देते थे। अगर वारदात में इस्तेमाल चोरी की मोटरसाइकिल कहां से चुराई गई थी यह पता चल जाए तो शायद क्रिमिनलों के बारे में कोई क्लू मिल जाए। A C P Naresh Solanki की सलाह पर inspector Vijay Pal Dahiya ने क्राइम सीनों पर मिली चोरी की मोटरसाइकिलों के बारे में जानकारी जुटानी शुरू कर दी। A C P Naresh Solanki की सलाह काम कर गई। वारदातों में इस्तेमाल चोरी की मोटरसाइकिलों को चुराते समय बदमाश कई जगह सी सी टी वी कैमरों में कैद हो गए थे। सी सी टी वी फुटेज से आरोपियों की पहचान जैतपुर एक्सटेंशन पार्ट दो निवासी सलाउद्दीन उर्फ राजा व जे जे कॉलोनी खानपुर निवासी रिंकू उर्फ हिमांशु के रूप में हुई। आरोपियों की पहचान होते ही टीम ने छापेमारी की तो आरोपी अपने ठिकानों पर नहीं मिले। टीम ने आरोपियों को दबोचने के लिए मुखबिरों का जाल बिछा दिया। टीम की मेहनत रंग लाई। एस आई विजू मोन को मुखबिरों से सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिली कि सलाउद्दीन उर्फ राजा सेंधमारी की वारदात को अंजाम देने के लिए चोरी की बाइक पर दिल्ली के Malviya Nagar Metro Station के पास आएगा। इन्फॉर्मेशन मिलते ही टीम ने Malviya Nagar Metro Station के पास अपना जाल बिछा दिया। सीक्रेट इन्फॉर्मेशन के मुताबिक सलाउद्दीन उर्फ राजा और रिंकू उर्फ हिमांशु मोटरसाइकिल से Malviya Nagar Metro Station आते हुए दिखाई दिए। टीम ने दौड़कर दोनों आरोपियों को दबोच लिया। जांच करने पर मोटरसाइकिल थाना पुल प्रहलादपुर, दिल्ली से चोरी पाई गई। पूछताछ के दौरान पुलिस को पता चला कि आरोपी सलाउद्दीन उर्फ राजा ने दिनांक चौबीस नवंबर दो हज़ार बाईस को अपने साथियों के साथ मिलकर संगम विहार इलाके से पानी की मोटर, एक लाइसेंसी राइफल और दो लाख रुपए चुराए थे। आरोपी व्यक्तियों की गिरफ्तारी से थाना जैतपुर, पुल प्रहलादपुर, संगम विहार, ओखला व जामिया नगर इलाके के वाहन चोरी और सेंधमारी के सात मामले सुलझ गए हैं। आरोपियों ने आगे बताया कि वो अपराध करने के लिए सबसे पहले बाइक चोरी करते थे। आरोपी सलाउद्दीन उर्फ राजा अपने सहयोगी के साथ इलाके में रेकी करने जाता था और फिर वे बंद घर को अपना टारगेट चुनते थे। रात के समय वे निर्धारित लक्ष्य पर पहुंचते और उसमें सेंध लगाकर वारदात को अंजाम देते थे। वारदात के बाद वे उस चोरी की मोटरसाइकिल को वहीं छोड़ देते थे और फिर उस मोटरसाइकिल का दूसरी अन्य वारदात के लिए उपयोग नहीं करते थे। पहला आरोपी पच्चीस वर्षीय सलाउद्दीन उर्फ Raja Vishwakarma colony, Jaitpur extension part दो, दिल्ली का रहने वाला है। ये दसवीं कक्षा तक पढ़ा है। इसे शराब पीने की बुरी आदत थी। आसानी से पैसा कमाने और अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए उसने लूट और छिनाझपटी शुरू कर दी। इसकी लंबी क्राइम हिस्ट्री है। इसके खिलाफ पहले से ही दिल्ली के अलग अलग थानों में सोलह आपराधिक मामले दर्ज हैं और साथ ही यह थाना जैतपुर का हिस्ट्री शीटर भी है। दूसरा आरोपी पैंतीस वर्षीय रिंकू उर्फ हिमांशु जे जे कॉलोनी, खानपुर, दिल्ली का रहने वाला है।
यह मात्र आठवीं तक पढ़ा है। इसे भी शराब पीने की बुरी आदत थी। आसानी से पैसा कमाने और अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए इसने अपराध करना शुरू कर दिया। इसके खिलाफ भी पहले से ही दिल्ली के अलग अलग थानों में नौ आपराधिक मामले दर्ज हैं। Sansani of India network. Crime कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहे हर पल चौकस और हाँ, क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of india चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें।
कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात साढ़े दस बजे sansani of india. कड़ी नजर, खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत। सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, जो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच रुपए में। दिन के उजाले में और रात के अंधेरे में हर अपराध पर है हमारी कड़ी नजर। जुर्म की हर खबर से कराएंगे आपको रूबरू। देखना ना भूलें sansani of india.